हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका Indian Construction Info चैनल में। इंडिया में Bharatmala Pariyojana के अंडर कई इकोनॉमिक कॉरिडोर्स, हाईवेज और एक्सप्रेसवेज अंडर कंस्ट्रक्शन हैं। इन ह्यूज और megaprojects की मदद से इंडियन इकोनॉमी को एक मच नीडेड बूस्ट निश्चित ही मिलेगा। हाई क्वालिटी और वर्ल्ड क्लास स्टैंडर्ड से बनने वाले ये रोड्स लॉजिस्टिक्स की कॉस्ट और कंजेशन की प्रॉब्लम को कम और ट्रांसपोर्टेशन और मोबिलिटी को तेज और बेहतर करेंगे। इसी सीरीज में Delhi Amritsar Katra expressway एक इम्पॉर्टेंट रोल प्ले करेगा। आज के इस स्पेशल वीडियो में हम इसी Delhi Amritsar Katra expressway को डिस्कस करेंगे, जिसमें हम डिटेल में देखेंगे इस प्रोजेक्ट से जुड़ी तमाम important information including some technical details, total project length, project cost, route alignment, structures proposed under this project, land acquisition या कहें भूमि अधिग्रहण की details and information, construction packages under this project, working contractors, project importance, current status and progress etcetera. तो दोस्तों, कंप्लीट information के लिए इस वीडियो के अंत तक ज़रूर बने रहिए। अगर आप इस इंफ्रास्ट्रक्चर रिलेटेड चैनल पर पहली बार आए हैं तो इस वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करके हमारा मोटिवेशन ज़रूर बढ़ाएं। साथ ही infraupdates एंड डिटेल्स के लिए Indian Construction Info की वेबसाइट भी ज़रूर विजिट करें। रिपोर्ट्स के according initially Delhi to Katra expressway का प्रस्ताव जम्मू एंड कश्मीर सरकार द्वारा किया गया था, जिसके बाद यूनियन मिनिस्टर नितिन गडकरी ने चेंजेस करके इस एक्सप्रेसवे को Bharatmala Pariyojana के अंतर्गत शामिल किया। वर्ष 2017 में National Highways Authority of India NHAI द्वारा दिल्ली टू कटरा एक्सप्रेसवे की डिटेल्ड प्रोजेक्ट रिपोर्ट तैयार करने के लिए एक कंसल्टेंट को हायर किया गया था और वर्ष 2019 में DPR तैयार हो चुका था। लेकिन पंजाब राज्य से इस एक्सप्रेसवे के रूट अलाइनमेंट में बदलाव की आवाज़ उठने लगी। पंजाब सरकार का कहना था कि चूंकि अमृतसर में सालाना 4 मिलियन टूरिस्ट आते हैं और साथ ही सिख धर्म के पहले 5 गुरुओं द्वारा बसाए गए 5 धार्मिक शहर सुल्तानपुर लोधी, जिसे सिख धर्म के पहले गुरु श्री गुरु नानक जी द्वारा बसाया गया था, खदूर साहिब जिसे सिख धर्म के दूसरे गुरु श्री गुरु अंगद जी ने बसाया था, गोविंदवाल साहिब जिसे तीसरे गुरु श्री गुरु अमरदास जी ने बसाया था, अमृतसर जिसे चौथे गुरु श्री गुरु रामदास जी ने बसाया था और तरन तारन जिसे सिख धर्म के पांचवें गुरु श्री गुरु अर्जन जी ने बसाया था। ये सभी शहर अमृतसर के नज़दीक हैं, इसलिए पंजाब सरकार दिल्ली कटरा एक्सप्रेसवे से एक फ्रेश 99 किलोमीटर का ग्रीनफील्ड एक्सप्रेसवे स्पर रूट की मांग कर रही थी, जो कि अमृतसर के साथ इन सभी 5 धार्मिक शहरों को आपस में और दिल्ली से कनेक्ट कर देगा। और इस प्रस्ताव को वर्ष 2020 में union minister of roads transports and highway Nitin Gadkari ने मंजूरी दे दी थी। दोस्तों, Delhi Amritsar Katra expressway भारत के 2 राज्यों हरियाणा एंड पंजाब और एक यूनियन टेरिटरी जम्मू एंड कश्मीर से होकर गुजरेगा। इस प्रोजेक्ट के अंतर्गत एक्सप्रेसवे दिल्ली के नजदीक से शुरू होकर पंजाब राज्य के नकोदर से 2 स्पर रूट्स में डिवाइड होगा, जिसमें से एक रूट अमृतसर तक जुड़ेगा, वहीं दूसरा स्पर रूट नकोदर से जम्मू कश्मीर के कटरा तक होगा। दिल्ली से कटरा तक इस एक्सप्रेसवे की कुल लंबाई 570 किलोमीटर की होगी और वहीं दिल्ली से अमृतसर की दूरी 405 किलोमीटर की होगी। इस प्रकार Delhi Amritsar Katra expressway project के अंतर्गत ओवरऑल 669 किलोमीटर लंबे एक्सप्रेसवे का कंस्ट्रक्शन होगा। यह देश का ऐसा पहला एक्सप्रेसवे होगा जो दो union territories that is Delhi and Jammu and Kashmir को आपस में कनेक्ट करेगा। दोस्तों, Delhi Amritsar Katra expressway एक ग्रीनफील्ड टाइप और ब्राउनफील्ड टाइप एक्सप्रेसवे का कॉम्बिनेशन होगा। इनिशियली इस एक्सप्रेसवे को फोर लेन का कंस्ट्रक्ट किया जाएगा, जिसे फ्यूचर में अप टू एट लेन्स तक एक्सटेंड किया जा सकेगा, जिसके लिए इस प्रोजेक्ट के राइट ऑफ वे या कहें आर ओ डब्ल्यू को 90 मीटर्स का रखा गया है। इस प्रोजेक्ट के अंतर्गत दिल्ली से पंजाब के गुरदासपुर तक और पंजाब के नकोदर से अमृतसर तक entirely fresh greenfield access control type expressway का कंस्ट्रक्शन होगा। वहीं पंजाब राज्य के गुरदासपुर से जम्मू एंड कश्मीर के कटरा तक के सेक्शन में कुछ पार्ट्स ग्रीनफील्ड और कुछ पार्ट्स ब्राउनफील्ड टाइप एक्सप्रेसवे होगा, जिसके अंतर्गत एग्जिस्टिंग हाईवे को एक्सप्रेसवे में अपग्रेड किया जाएगा। Delhi Amritsar Katra expressway हरियाणा राज्य में कुल 135 किलोमीटर का डिस्टेंस कवर करेगा। वहीं पंजाब राज्य में नकोदर टू अमृतसर के 99 किलोमीटर पर रूट को मिला के अप्रॉक्स 398 किलोमीटर का डिस्टेंस कवर करेगा। और वहीं जम्मू कश्मीर यूनियन टेरिटरी में यह एक्सप्रेसवे कुल 172 किलोमीटर का डिस्टेंस कवर करेगा। दोस्तों, वर्तमान में दिल्ली से अमृतसर की दूरी अप्रॉक्सीमेटली 450 किलोमीटर की है, जिसे करंटली कवर करने में अप्रॉक्स 9 आवर्स का समय लग जाता है। और दिल्ली टू कटरा की दूरी अप्रॉक्स 630 किलोमीटर की है, जिसके सफर में वर्तमान में अप्रॉक्स 12 से 13 घंटे का समय लग जाता है। Delhi Amritsar Katra expressway के कंस्ट्रक्शन से कम्प्लीटली एक्सेस कंट्रोल्ड और हाई क्वालिटी रोड्स की सुविधा मिलेगी, जिससे दिल्ली टू अमृतसर मात्र चार घंटों में पहुंचा जा सकेगा और दिल्ली टू कटरा मात्र सिक्स आवर्स में पहुंचा जा सकेगा। इन अदर वर्ड्स हम कह सकते हैं कि वर्तमान की तुलना में travel time from Delhi to Amritsar and Katra will almost cut to half. अगर बात करें इस एक्सप्रेसवे प्रोजेक्ट के रूट अलाइनमेंट की, तो यह एक्सप्रेसवे दिल्ली बॉर्डर के नज़दीक हरियाणा राज्य में झज्जर डिस्ट्रिक्ट के जसौर खेरी में कुंडली मानेसर पलवल एक्सप्रेसवे, जिसे वेस्टर्न पेरिफेरल एक्सप्रेसवे भी कहा जाता है, से शुरू होकर रोहतक जिले में हसनगढ़, किलोई, गोहाना, जींद डिस्ट्रिक्ट में पीलूखेड़ा, रतोली, अलेवा, पेगान, कैथल डिस्ट्रिक्ट में कलायत, बरता, पटियाला डिस्ट्रिक्ट में गलोली, परतन, संगरूर डिस्ट्रिक्ट में संतपुरा, भवानीगढ़, धूरी, मालेरकोटला डिस्ट्रिक्ट में मालेरकोटला, कूपकलान, अहमदगढ़, लुधियाना डिस्ट्रिक्ट में जोधन, हसनपुर, मुल्लनपुर डाखा, हम्बरन, शेरपुर, जलंधर डिस्ट्रिक्ट में नूरमहल, शंकर, चक्कलान, नकोदर। नकोदर से यह एक्सप्रेसवे दो स्पर रूट में डिवाइड होगा, जिसमें से एक टुवर्ड्स अमृतसर और दूसरा टुवर्ड्स कटरा जाएगा। पहले अमृतसर स्पर रूट की बात करें तो यह नकोदर से कपूरथला डिस्ट्रिक्ट में सुल्तानपुर लोधी, तरन तारन डिस्ट्रिक्ट में गोइंदवाल साहिब, खदूर साहिब, तरन तारन साहिब, अमृतसर डिस्ट्रिक्ट में भगतपुरा, रख मानावाला, वेरका होते हुए श्री गुरु रामदास इंटरनेशनल एयरपोर्ट तक पहुंचेगा। स्पर टू नकोदर से जलंधर डिस्ट्रिक्ट में संगल सोहल, फतेह जलाल, करतारपुर, नडाला, तांडी, गुरदासपुर डिस्ट्रिक्ट में मारी तांडा, तुगलवाल, गुरदासपुर सिटी, पनियार, पठानकोट, जम्मू कश्मीर में कठुआ, सांबा, जम्मू होते हुए कटरा पहुंचेगा। दोस्तों, इस एक्सप्रेसवे प्रोजेक्ट को इस प्रकार डिजाइन किया गया है जिससे इस पर वाहन 120 किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से चल सकेंगे। Delhi Amritsar Katra expressway fully access control type greenfield expressway होगा और इस एक्सप्रेसवे के दोनों ओर proper crash barriers and barricades का इंस्टॉलेशन होगा और साथ ही राइट ऑफ वे के बोथ साइड्स पर बाउंड्री वॉल्स का निर्माण भी होगा, जिसकी वजह से एक्सप्रेसवे पर किसी भी प्रकार के वाइल्ड लाइफ या डोमेस्टिक एनिमल्स प्रवेश नहीं कर सकेंगे। इससे एक्सीडेंट का रिस्क तो कम होगा ही, साथ ही इससे अल्टीमेटली ट्रैफिक का without any hurdles and congestion के फ्री फ्लो और स्मूथ मूवमेंट भी हो सकेगा। Delhi Amritsar Katra expressway के कैरिजवे या कहें पेवमेंट फ्लेक्सिबल टाइप का होगा, जिसकी डिजाइन लाइफ मिनिमम 50 ईयर्स की होगी। एक्सप्रेसवे पर एडवांस ट्रैफिक मैनेजमेंट सिस्टम को इम्प्लीमेंट किया जाएगा। इसके साथ ही इस पर रेगुलर इंटरवल्स पर CCTV cameras, emergency calling booths, trauma centres, truck laybys, fuel station, way side amenities को भी डेवलप करने का प्रावधान है। अगर बात करें प्रपोज्ड स्ट्रक्चर्स की, तो इस प्रोजेक्ट के अंतर्गत 14 railway overbridges, 31 interchanges, 11 flyovers, 6 major bridges, 1 major bridge cum vehicular underpass, 7 major bridge cum small vehicular underpass, 13 major bridge cum light vehicular underpass, 15 minor bridges, 6 minor bridges cum vehicular underpass, 84 minor bridges cum light vehicular underpass, 33 minor bridges cum small vehicular underpass, 1 minor bridge cum duct, 8 viaducts, 57 vehicular underpass, 240 light vehicular underpass, 208 small vehicular underpass, 1238 culvert type structures का निर्माण होना है। और इस एक्सप्रेसवे के ओवरऑल कंस्ट्रक्शन में approximately 14 crore 47 lakh cubic metres earthwork, 75 lakh cubic metres of GSB या कहें granular sub base, 6 lakh 44,000 metric ton of bitumen, 19 lakh metric ton of cement, 21 lakh metric ton of sand, 3 lakh 84,000 metric ton of steel, approximately 4 crore cubic metres of fly ash और 4 करोड़ 60 लाख किलोलीटर्स ऑफ वाटर का इस्तेमाल होगा, ऐसा एक्सपेक्ट किया जा रहा है। अगर बात करें Delhi Amritsar Katra expressway project के अंतर्गत होने वाले लैंड एक्विजिशन की, तो इस प्रोजेक्ट के लिए अप्रॉक्सीमेटली 1500 हेक्टेयर भूमि को अधिकृत किया जाना है। Delhi Amritsar Katra expressway का foundation stone Jammu and Kashmir union territory में इस वर्ष 24 अप्रैल 2022 को ऑफिशियली प्राइम मिनिस्टर द्वारा रखा गया था। Friends, Jammu and Kashmir union territory में यह Delhi Amritsar Katra expressway एक स्पर रूट के माध्यम से जम्मू एयरपोर्ट से भी जुड़ेगा। Delhi Amritsar Katra expressway को फेज वाइज डेवलप किया जाना है, जिसके लिए इसे दो फेज में डिवाइड किया गया है। फर्स्ट फेज में दिल्ली टू गुरदासपुर और नकोदर टू अमृतसर सेक्शन शामिल हैं। वहीं गुरदासपुर टू कटरा सेक्शन को फेज टू में रखा गया है और कंस्ट्रक्शन वर्क के लिए Delhi Amritsar Katra expressway के फेज वन, जो कि completely green field type expressway होगा, को कुल 15 पैकेजेस में डिवाइड किया गया है, जिसके अंतर्गत दिल्ली टू गुरदासपुर सेक्शन में 12 और नकोदर टू अमृतसर सेक्शन में 3 पैकेजेस आते हैं। वहीं फेज टू, जो कि ग्रीनफील्ड और ब्राउनफील्ड एक्सप्रेसवे का कॉम्बिनेशन होगा, को कुल 5 कंस्ट्रक्शन पैकेजेस में डिवाइड किया गया है। Delhi Amritsar Katra expressway project का कंस्ट्रक्शन वर्ष 2021 अप्रैल से प्रारंभ हो चुका है और वर्तमान में इस एक्सप्रेसवे का निर्माण KCC Buildcon, CDS infra projects, NKC projects, SP Singla constructions, Vosloorus Denny India, Megha engineering and infrastructures limited, Vishwa Samudra engineering, Shivalaya construction जैसी कंपनीज कर रही हैं। करंट प्रोग्रेस की बात करें तो वर्तमान में कुछ पैकेजेस पर ग्राउंड लेवल पर काम स्टार्ट हो चुका है, वहीं कुछ पैकेजेस में अब भी लैंड एक्विजिशन का वर्क अंडर प्रोग्रेस है। और चूंकि बीते वर्ष पंजाब राज्य के किसानों की भूमि अधिग्रहण में मिलने वाली राशि के खिलाफ आंदोलन और विद्रोह देखा गया था, जिससे लैंड एक्विजिशन के कार्य में प्रभाव पड़ा है, इसलिए Delhi Amritsar Katra expressway के कंप्लीशन में डिले एक्सपेक्ट किया जा रहा है और करंटली इस प्रोजेक्ट का वर्ष 2025 दिसंबर तक कंप्लीशन एंड ऑपरेशनल होना एक्सपेक्ट किया गया है। Delhi Amritsar Katra expressway project के मेजॉरिटी सेक्शन का कंस्ट्रक्शन हाइब्रिड एनुइटी मॉडल के तहत किया जा रहा है, जिसके अंतर्गत ओवरऑल प्रोजेक्ट कॉस्ट का 40% गवर्नमेंट द्वारा फंड किया जाएगा, वहीं remaining 60% fund construction companies bear करेंगी और जिनका ROI and profit stipulated time frame तक टोल फेयर्स कलेक्ट करके पे बैक किया जाएगा। वहीं कुछ सेक्शंस को engineering procurement and construction model के तहत कंस्ट्रक्ट किया जा रहा है। Delhi Amritsar Katra expressway project की overall construction cost 39,500 crore rupees approx होगी। दोस्तों, इस एक्सप्रेसवे के कंस्ट्रक्शन से निश्चित रूप से फ्यूल और टाइम की ह्यूज सेविंग्स तो होगी ही, इसके साथ ही भारत के important religious places like Golden Temple Amritsar, five holy cities in the state of Punjab और Vaishno Devi temple near Katra in Jammu and Kashmir की कनेक्टिविटी नदर्न इंडिया और वेस्टर्न इंडिया से और भी तेज और बेहतर हो जाएगी, जिससे टूरिज्म इंडस्ट्री के ग्रोथ को एक स्ट्रॉन्ग पुश मिलेगा। Delhi Amritsar Katra expressway project की खास बात यह भी है कि इस प्रोजेक्ट का मेजॉरिटी पोर्शन रूरल और इकोनॉमिकली बैकवर्ड एरिया से होकर गुजर रहा है और आने वाले टाइम में after completion of this project in areas के सोशियो इकोनॉमिकल और इंडस्ट्रियल डेवलपमेंट को एक ज़बरदस्त बूस्ट मिलेगा। फ्रेंड्स, Delhi Amritsar Katra expressway Haryana राज्य के मुआना विलेज के नज़दीक वर्तमान में under construction trans Haryana expressway, जो कि Ambala Kotputli Economic Corridor का हिस्सा है, से भी इंटरचेंज के माध्यम से जुड़ेगा। इस प्रोजेक्ट से जुड़ी एक और इंफॉर्मेशन यह भी है कि अमृतसर टू गुरदासपुर रोड को सिग्नल फ्री बनाने के प्रस्ताव को भी मंजूरी मिल चुकी है, जिससे इन एरियाज में ट्रैफिक फ्लो सीमलेस और स्मूथ हो जाएगा। तो दोस्तों, यह थी complete information Delhi Amritsar Katra expressway के बारे में। आशा करता हूँ यह वीडियो आपको इन्फॉर्मेटिव लगी होगी। अगर वीडियो आपको हेल्पफुल लगी हो तो इस वीडियो को लाइक, शेयर एंड चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। साथ ही बेल आइकन भी ज़रूर दबाएं, जिससे हमारे चैनल की तमाम वीडियोस आप तक सबसे पहले पहुंच पाएगी। इसके साथ ही आपके सुझाव और इस प्रोजेक्ट से जुड़े अपने विचार कमेंट सेक्शन में ज़रूर व्यक्त करें। धन्यवाद।